सबसे पहले प्लाजो पेंट में हम पॉकेट बनाना सीखेंगे। यहाँ पर ये देखिए ढाई इंच पे निशान लगाना है, माइनस कर देना जहाँ पर हम लास्टिक लगाए, और पाँच इंच पे यहाँ पर निशान लगा लेना। और इस तरह से एक कपड़ा लेना है और कपड़े पे इस तरह से रख के फिर हम और एक निशान लगा लेंगे, क्योंकि जब ये निशान लगाएंगे तो हम सिलाई लगाएंगे तो हमको पता चलेगा। और इस तरह से सिलाई लगा लेना है। और सिलाई लगाने के बाद वहाँ पर हम कट लगा देंगे तिरछा, क्योंकि ये पलटी होगा तो आसानी से ये पलटी हो जाएगा। इस तरह से अंदर की तरफ पलटी कर लेना है और फिर किनारे में सिलाई लगा लेना है। ये एक साइड दाहिना साइड ये पॉकेट बनेगा। ये देखिए ये सिलाई लगाने के बाद इस तरह से कपड़े को मोड़ देना है और यहाँ पर बढ़िया से मोड़ना है और फिर चौक मिट्टी से निशान लगा लेना है, तिरछा निशान लगाना है और कपड़े को कट कर देना है। और यहाँ पर एक कट लगाना है और यहाँ भी एक कट लगा लेना है। ये कट में सुविधा होगा सिलाई लगाने में। और फिर इसको पलटी करके सिलाई लगा देना है। ये सिलाई किनारे में लगाना है। लगाने के बाद यहाँ पर हल्का हल्का कट लगा लेना है। ये कट इसलिए कि पॉकेट का जो राउंड है, गोला है, वो अच्छे तरीके से घूमेगा। और फिर इसे सीधा की तरफ पलटी कर लेना है और फिर से ऊपर साइड से सिलाई लगा लेना है। ये पॉकेट बहुत ही आसानी से बन जाता है। इस तरह से किनारे में सिलाई लगाने के बाद ये देखिए ये देखने में लगेगा। और यहाँ फिर जो ऊपर साइड में जो खुला रहेगा यहाँ भी मोड़ के सिलाई लगा लेना है। उसके बाद यहाँ से फिर सिलाई लगाना है। ये देखिए ये सिलाई लगाने के बाद एक्स्ट्रा मार्जिन को कट करके निकाल देना। ये देखिए पॉकेट बन के रेडी हो चुका है। उसके बाद हम जो दोनों कपड़े को एक साथ यहाँ पे सबसे पहले सिलाई लगाना है। इसमें दो सिलाई लगा लेना है। ये देखिए दो कपड़ा यहाँ अटैच हो चुका है। फिर पीछे साइड का दो कपड़ा फिर सिलाई लगा लेना है सेम उसी तरह। और यहाँ पर साइड में और सिलाई लगा लेना है। दोनों कपड़े को इस तरह साइड में पहले सिलाई लगाना है। यहाँ भी दो सिलाई लगाना है। ये किनारे का सिलाई जिस साइड में पॉकेट बना था, और फिर दूसरे साइड में सेम उसी तरह सिलाई लगाना है। ये देखिए ये सिलाई लग चुका है, इस तरह से सिलाई लगा लेना है। और यहाँ पर पॉकेट के पास और एक सिलाई लगा लेना है, क्योंकि पॉकेट में इस तरह सिलाई लगाने से मजबूत हो जाता है पॉकेट। और इस तरह से ए, एक बकरम लेना है और कपड़ा में पेस्टिंग कर देना है। और यहाँ पर मैंने रेडीमेड एक लेस लिया हूँ, उसको किनारे में लगा देना है।
और यहाँ पर जो पेन्ट प्लाजो को मोहरी में इस तरह से रखना है और सिलाई लगाना है। ये मोहरी में बहुत अच्छा डिज़ाइन बन जाता है, देखने में अच्छा लुक लगता है। और इसको इस तरह से सिलाई लगाने के बाद फिर ऊपर साइड में इसे पलटी कर देना है और नीचे साइड में भी जो लेस है उसको लगा देना है और यहाँ भी किनारे में सिलाई लगा लेना है। ये लगने के बाद फिर जो पेन्ट प्लाजो का यहाँ से फिर सिलाई लगा देना है। ये देखिए यहाँ से फिर सिलाई लगा लेना है। ये अपने मेजरमेंट के हिसाब से मोहरी का वहाँ पे रखना है और सिलाई लगा देना है। ये बहुत ही कम समय में ये पेन्ट प्लाजो बन के रेडी हो जाता है। ये देखिए यहाँ भी दो सिलाई लगाना है आपको। कमर के पास लास्टिक लगे तो लास्टिक से पहले यहाँ पर एक सिलाई लगा लेना है कपड़े को मोड़ के और इस तरह से लास्टिक में फिर ज्वाइंट कर देना है और अच्छी तरीके से यहाँ पे अटैच करना है लास्टिक का, क्योंकि नि-, सिलाई निकले नहीं। और फिर कपड़े में रखकर इस तरह से सिलाई लगा लेना। ये पूरे राउंड पे लास्टिक ही लगेगा। तो बहुत ही आसानी से लास्टिक लगाने का तरीका भी बताया हूँ। इस तरह से लास्टिक लगाने से आपका जो प्रॉपर सही तरीके से लास्टिक लगता है और लास्टिक में आपको सिलाई नहीं लगाना, कपड़े में सिलाई लगाना है। और इस तरह से फिर खींचना है दोनों तरफ और फिर बीच में भी और एक सिलाई लगा लेना है। ये सिलाई बहुत ज़रूरी है। इस तरह सिलाई लगाने से लास्टिक का और कपड़े का सेटिंग अच्छी तरीके से हो जाता है। ये देखिए ये लास्टिक अटैच हो चुका है और बहुत ही आसानी से पेन्ट प्लाजो रेडी हो गया। ये देखिए ये पॉकेट है और इस तरह से पेन्ट प्लाजो के मोहरे के पास आप लेस लगा सकते हैं और अच्छी लुक दे सकते हैं। उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा।